एलो गाईज, वेलकम टू आशु पर्मार स्पेशल्स APS मैं हूँ आपका होस्ट आशु पर्मार तो आगे हम आपके लिए गवानी वीडियो के साथ और आज की वीडियों आप डिस्कस करने वाले हैं तो हम प्रेक्टिस करना तो चाहते हैं लेकिन हमें तरीके ही पता नहीं होते हैं तो आज यसे पांच इंट्रस्टिंग मैं आपको वेज बताने वाला हूँ, तरीके बताने वाला हूँ जिनसे आप अपने क्रिकेट प्रेक्टिस को घर पर ही कभी अकेले कंटीनी रख सकते हैं तो वीडियो एने वाली है बहुत ही इंट्रस्टिंग तो शुरू से लेकर एंट तक जरूर देखना तो लेट्स बेगेन कभी-कभी अमारे सा ट्रेजिडी हो जाती है कभी अपनी एकडमी नी जा पाते हैं अपने इना都 खुराइब तो यहां पर ही ऑफिर安 को फील्डंग को शकुले करें या फिर जब आपका प्रेक्टिस करने का मन करें कर सकते हैं तो इससे आपके क्रिकेट की जो प्रेक्टिस है वह भी continue रहेगी और मजा का मजा आता रहेगा तो जो सबसे पहली प्रेक्टिस ड्रिल होने वाली है वह हने वाली है बैट्समें के लिए इसका मेन मोटिफ यह होने वाला है कि बैट्समेन की हैट पोजिशनिंग और उनके जो ड्राइब मारने का तरीका है वो इंप्रूव हो क्योकि मैं देखता हूं यार कभी-कभी बैटिंग करते वक्त हम लोग का जो हैड है वो इस्टिल नहीं रहता मतलब शेक करता रहता है वहला इन gir specialcy क आपको जो करता हैं आपको कुछ और ग्लाव्osph ऑर आपका ओर नॉर्म debat यह drill मैं nets में कर रहा हूँ, आप यह drill कहीं भी जाके कर सकते हैं, मतलब छट पे भी कर सकते हैं अपनी, या फिर किसी garden में जाके कर सकते हैं चोटे से, simply आपको कुछ नहीं करना है, सबसे पहले तो tennis ball आपको इस तरीके से अपने neck के बीच में फसा लेना है, जिससे कि जो आपका head है वो still हो जाएगा, क्योंकि अगर आप जरा सभी अपने neck को इधर उधर करेंगे तो यह tennis ball गिर जाएगा, तो इससे कही ना कहीं आपकी जो neck की stability है वो जादा बढ़ेगी और अपने ball को इस तरीके से suspend करना है और normal drive लगाना है, इसी तरीके सो आप इस drill को repeat कर सकते हैं, 15-20 minute, 25 minute, जितनी देर तक आप चाहें, उतनी देर तक कर सकते हैं, इस drill के आप level को बढ़ाने के लिए कभी cover drive केल सकते हैं, कभी आप straight drive भी केल सकते हैं, आपकी जो head की stability है वो इससे बढ़ेगी और आपको drive है और आपके जो shots है वो भी improve होगा, क्योंकि इस drill से ना केवल आपकी head की stability है ठीक होती है, बलकि आपके drive भी ठीक होते हैं, और साथ-साथ आपका जो back flow है वो भी अच्चा होता है, तो इस drill को आप free time में भी कर सकते हैं, और कहीं भी कर सकते हैं, personally मुझे भी ये problem आती है, कि जब बॉलर बॉल डाल रहा होता है, तो कभी-कभी हम लोग picky नहीं कर पाते हैं कि भाई बॉल कहां पर pitch होई है, किस तरीके के हमें short scale नहीं है, तो वो इसलिए होता है क्योंकि कहीं ना कहीं हमारा eye coordination भी खराब है, तो इस drill से हमारा eye coordination improve होता है, मैं समझता हूँ, आप में से बहुत से लोग इस drill को पहले ही कर चुके होंगे, तो इस drill में आपको सिर्फ अपना एक bat और एक कोई भी normal ball ले लिजे, चाँ synthetic ले लिजे, चाँ leather ले लिजे, उतना जाद आपके लिए better है, उतना आपका focus अच्छा होगा, उतना आपका eye coordination अच्छा होगा, और कहीं ना कहीं आपकी batting के focus में आपको improve करने में काफी help करेगी, तो जो तीसरी practice drill में आपको बताने वाला हूँ, वो cover करती है हमारे fitness को, तो fitness तो बहुत important होती है cricket में तो आप चाहे backspan हो, चाहे आप bowler हो, ये drill आपके लिए बहुत जादा useful होने वाली है, इस drill में आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको simply 2 cone ले लेने हैं, मेरे पास 2 cone available है, मैं 2 cone ले ले रहा हूँ, और जब हम run लेते हैं, बैटिंग करते हैं, तब भी हमें sprinting करनी होती है, और fast bowler को भी तेज भागना होता है, अगर आप spinner में हैं तो भी आपका stamina बढ़ेगा, तो ये drill आपकी overall speed वे work करती है, और इसी तरीके से आप sprinting जादा से जादा हो, तेजी से तेजी कर सकते हैं, बस कुछ नहीं करना आपको, अगर आपको difficulty level बढ़ाना है, तो आप जो अपने cone के बीच का distance हो बढ़ा सकते हैं, और तेजी से भाग सकते हैं, तो ये drill आपके लिए काफी जादा help करने वाली है, चाहाँ batsman हो, चाहाँ baller हो, तो जो चौती practice drill होने वाली है, वो होने वाली है ballers के लिए, और इसका main motive होगा, वो यह होगा कि आपका action है, वो improve हो, चाहाँ एक spinner है, चाहाँ एक fast bowler है, अगर आपका action rhythmical नहीं है, तो आप अच्छे line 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 से bowling नहीं डाल पाएंगे, और कहीं न कहीं जो आपकी bowling है, उसकी जो effect है वो भी कम हो जाएगी, तो simply आपको इस drill में कुछ नहीं करना है, मैं कॉस्पिनर हूँ, मैं कुछ इस तरीके से अपना action complete करता हूँ, तो इसी को मैं मतलब बार बार complete करूँगा, आदे गंटे तक, मतलब मेरा मन करेगा, जरूर ही नहीं है, आदे गंटा 15-20 में भी मैं इस चीज को कर सकता हूँ, मैं पूरा अपना proper खड़े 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 आपको action complete करना है, यह मेरा auspin का action है, आपका जैसे action हो, चाहाँ आप fast baller हो, चाहाँ black brick baller हो, चाहाँ आप China man हो, जो भी है, खड़े-खड़े कुछ इस तरीके से आप अपने action को complete कर सकते हैं, इससे क्या होगा, आपके action में rhythm होगा, इससे क्या होगा, जो आपका action का rhythm है, वो बनेगा, इसे आप drill को 15-20 meter करेंगे, अपने free time में तो काफी बढ़िया होगा, इसके लिए आपको किसी की जरूरत भी नहीं है, और अगर आपका action rhythm का लोगा, तो आप अची line line से balling डाल पाएंगे, और आपकी balling का effect है, वो भी काफी अच्छा हो जाएगा, तो जो last practice drill होने वाली है, वो हने वाली है fielders के लिए, और इसमें मैं basically ज्यादा कुछ नहीं करता हूँ, बट मैं high catching की practice करता हूँ, because high catching बहुत ज्यादा important होती है, और काफी ज्यादा tough भी होती है, क्योंकि कई बारे ऐसा होता है, high catch लेते हैं यहां तो हम judge नहीं कर पाते ball को, यह मुल्टी सीजी तरीके से catch कर लेते हैं, इससे हम यहां तो injured हो जाते हैं और हमारा catch भी छूट जाता है, और अगर आपकी fielding अच्छी नहीं है, cricket में तो मैं नहीं समझता, आप कुछ भी कर सकते हैं, तो simply आप इस drill में क्या कर सकते हैं, एक अपनी ball ले लिजे, चाहाँ synthetic की ले लिजे, चाहाँ tennis की ले लिजे, चाहाँ leather की ले लिजे, उसको आप इस तरीके से कुछ उचा फेक सकते हैं, और उसके बाद आपको catch करना है, ध्यान रखना जब आप catch ले रहे हो तो आपका जो eye coordination है, वो मतलब बिल्कुल ball से लगा होना चाहिए, आपका जो ध्यान है, बिल्कुल ball की तरफ होना चाहिए, और आपको इस तरीके से उपर से collect करना है catch को, मतलब high point से low point तक लाना है, केवरेट ड्रिल कौन सी है इन सारी ड्रिल्स में से, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो रेडवाले प्रटन को दबा के चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है तो मुझे इंस्टाग्राम पे follow कर रहो रहा होगा, वहाँ पे follow कर लो मुझे जाके मैसेज कर सकते हो और अपनी क्वेरी इसको solve कर सकते हो, तो मिलते किसे next video को बड़िये video बनाएंगे आपके लिए तब तक के लिए, Bye!